नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों 1000 प्लस अति महत्वपूर्ण जीके, जीएस और करंट अफेयर्स की जो सीरीज हम स्टार्ट किए थे उसका जो पार्ट फोर है उसको आज हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों यह जो सीरीज है आपकी लेखपाल भर्ती परीक्षा के लिए अति महत्वपूर्ण है। इस सीरीज में हम आप तक 1000 से अधिक जीके, जीएस और करंट अफेयर्स के जो प्रश्न बन सकते हैं, जो आपके लेखपाल की परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण हो सकते हैं, उनको आप तक पहुंचाएंगे। अभी तक इस सीरीज में मैंने जो है तीन वीडियोज़ को अपलोड कर दिया है। प्रत्येक वीडियो में आपको 100 प्रश्न मिलेंगे, यानी कि 300 प्रश्नों को अभी तक मैंने कंप्लीट करवा दिया है। तथा यह पार्ट फोर है। पार्ट फोर में हम आज फिर से 100 प्रश्नों को यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो यह जो सीरीज है आपकी लेखपाल भर्ती परीक्षा के लिए अति महत्वपूर्ण है। जैसा कि आप सभी को पता है, 25 जो आपके प्रश्न होंगे जीके, जीएस और करंट अफेयर्स के सेक्शन से पूछे जाएंगे। तो इन्हीं 25 प्रश्नों की कंप्लीट तैयारी करवाने के लिए ही मैंने यह जो सीरीज है इसको शुरू किया हुआ है। तो इस सीरीज को आप डेली बेसिस पर फॉलो करते रहिएगा। अगला प्रश्न आपके सामने है, मतलब प्रश्न के, की शुरुआत करते हैं। यहाँ पे पहला प्रश्न आपके सामने है, ओपेक का मुख्यालय यहाँ पे आपसे पूछा गया है। ओपेक का पूरा नाम क्या होता है? The organisation of petroleum exporting countries, यानी कि आपके जो पेट्रोलियम आयातक देश हैं उनका जो संगठन है उसी को हम बोलते हैं ओपेक। तो इसे आप याद देखिएगा। इसका हेडक्वार्टर मिलेगा आपको वियना में, ऑस्ट्रिया की राजधानी जो वियना है यहीं पे इसका हेडक्वार्टर है। और ओपेक की जो स्थापना है यह सितंबर 1960 में बगदाद में की गई थी। इसकी स्थापना सितंबर 1960 में बगदाद में की गई थी, लेकिन इसका हेडक्वार्टर मिलेगा आपको वियना में। तो यह फैक्ट आपको याद रखना है। राइबोसोम किसका निर्माण करते हैं? तो आप याद कर लीजिएगा, राइबोसोम जो होते हैं ये प्रोटीन का निर्माण करते हैं। और क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का छठा सबसे बड़ा देश आपको मिलेगा ऑस्ट्रेलिया। और पहले नंबर पे रूस है, फिर कनाडा है, फिर चीन है, फिर अमेरिका है, फिर ब्राज़ील है, और फिर ऑस्ट्रेलिया है और फिर भारत। यानी कि छठ भारत का स्थान क्षेत्रफल के अनुसार सातवें स्थान पे आता है भारत। तो इसके बारे में आप याद देखिएगा। और ऑस्ट्रेलिया छठे नंबर पे आता है एरिया के मामले में, और एरिया के मामले में सबसे टॉप पे है रूस। तो इसके बारे में आप याद देखिएगा। और सूर्य को, पृथ्वी को सूर्य की पराबैंगनी विकिरण से कौन सुरक्षित करता है? इंपॉर्टेंट है। तो पृथ्वी को सूर्य की पराबैंगनी विकिरण से कौन सुरक्षित करता है? तो ओजोन लेयर जो होती है वो अल्ट्रावायलेट रेज से हमारी रक्षा करती है। तो आप इसे याद कर लीजिएगा, ओजोन परत। इसके बारे में आपको याद रखना है। दोस्तों एक क्रम आप याद रखिएगा जो मैंने आपको ऊपर वाले प्रश्न बताया है। और क्षेत्रफल के यानी कि एरिया के अनुसार जो बड़े बड़े देश हैं, सबसे पहले स्थान पे आपको मिलेगा रूस, फिर कनाडा, फिर चीन, फिर अमेरिका, फिर ब्राज़ील, फिर ऑस्ट्रेलिया और सातवें स्थान पे आता है भारत। तो ये क्रम आप याद देखिएगा, क्रम आपको सजाने के लिए एग्जाम में दे सकता है, तो क्रम इसको आप ध्यान से याद कर लीजिएगा।
किसी वस्तु का जो प्रतिबिंब होता है मनुष्य की आंख पर कहाँ बनता है, इंपॉर्टेंट है। तो किसी वस्तु का प्रतिबिंब मनुष्य की आंख पर रेटिना पर बनता है, तो इसके बारे में आप याद देखिएगा रेटिना पर। अगला प्रश्न आपके सामने है, सैटेलाइट फोन से लैस होने वाला भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान था आपका काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, तो इसके बारे में आप याद देखिएगा असम में आपको मिलेगा काजीरंगा नेशनल पार्क तथा यह जो काजीरंगा नेशनल पार्क था यह सैटेलाइट फोन से लैस होने वाला भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान था। दोस्तों यह 2021 के करंट अफेयर्स का प्रश्न है। और भारत का पहला थंडर स्टॉर्म रिसर्च परीक्षण कहाँ पर स्थापित किया गया है? तो यह स्थापित किया गया था आपका उड़ीसा में, तो इसके बारे में आप याद देखिएगा। भारत का पहला वेटलैंड संरक्षण और प्रबंधन केंद्र कहाँ पर स्थापित किया जाएगा? तो यह तमिलनाडु चेन्नई में स्थापित किया जाना था आपका भारत का पहला वेटलैंड संरक्षण और प्रबंधन केंद्र, तो इंपॉर्टेंट है। किस देश में भारत का पहला जेंडर पार्क खोला जाएगा? तो केरल के कोझिकोड में जो है भारत का पहला <coughs> जेंडर पार्क खोला जाएगा, जिसके बारे में भी आप याद देखिए। ये पांचों आपकी 2021 के करंट अफेयर्स के प्रश्न है। भारत के पह-, भारत का पहला क्रिप्टो गेमिंग गार्डन कहाँ पर खोला गया है? तो उत्तराखंड में जो है भारत का पहला क्रिप्टो गेमिंग गार्डन खोला गया, तो इसके बारे में भी आप याद देखिएगा। और भारत में श्वेत क्रांति का की मूलतः शुरुआत किस राज्य से हुई थी पूछा जा रहा है। तो भारत में श्वेत क्रांति की जो मूलतः शुरुआत है यह मानी जाती है गुजरात से, तो इसके बारे में आप याद देखिएगा। तथा इसके जनक कौन कहे जाते हैं? तो डॉक्टर वर्गीस कुरियन। डॉक्टर वर्गीस कुरियन भारत में श्वेत क्रांति के जनक यानी कि पिता कहे जाते हैं, तो इसके बारे में आप याद देखिएगा। भारत का पहला संरक्षित वन कौन सा था? तो भारत का पहला संरक्षित वन था आपका सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान। इसके बारे में आप याद देखिएगा जो सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान था यह भारत का पहला संरक्षित वन था। और किस प्रकार के कोयले में कार्बन की जो प्रतिशतता होती है वो सर्वाधिक होती है, यानी कि सबसे उच्च किस्म का कोयला कौन सा होता है? तो एंथ्रेसाइट जो होता है यह सबसे उच्च किस्म का कोयला होता है। और सबसे निम्न की, अ, निम्न कोटि का कोयला आपका होता है पीट कोयला, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। पीट जो कोयला होता है, कोयले का प्रकार होता है वो सबसे निम्न कोटि का होता है और सबसे उच्च को-, कोटि का जो कोयला होता है वो होता है एंथ्रेसाइट, तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन थी? तो प्रतिभा देवी सिंह पाटिल थी आपकी प्रथम महिला राष्ट्रपति। इनका कार्यकाल था 2007 से 2012 और ये भारत की बारहवें क्रम, बारहवें नंबर की राष्ट्रपति थी, तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। अंतरिक्ष में जाने वाली भारतीय मूल की पहली महिला कौन थी? तो कल्पना चावला थी, इंपॉर्टेंट है। अंतरिक्ष में जाने वाली भारतीय मूल की पहली महिला थी कल्पना चावला। चलिए एक चीज़ का, एक प्रश्न का आप जवाब दीजिए कि अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम महिला कौन थी? आपको प्रथम महिला का नाम बताना पूरे विश्व की, यानी कि पूरे वर्ल्ड में प्रथम महिला कौन थी जो अंतरिक्ष में गई थी, उसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। अगला प्रश्न आपके सामने है, भारत के पहले वेनेडियम आधारित हरित सौर ऊर्जा संयंत्र का उद्घाटन कहाँ पर किया गया था? तो सिक्किम में किया गया था, इंपॉर्टेंट है। भारत का पहला इंडोर स्की पार्क कहाँ पर खोला गया? तो हिमाचल प्रदेश के कुफरी में भारत का पहला इंडोर स्की पार्क खोला गया। निमोनिया रोग के खिलाफ पहला भारतीय टीका किसने विकसित किया था? तो निमोनिया रोग के खिलाफ पहला भारतीय टीका विकसित किया गया था सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के द्वारा। तो इंपॉर्टेंट है। भारत का पहला रिमोट हेल्थ मॉनिटरिंग सिस्टम कहाँ पर खोला गया है? तो ऋषिकेश में खोला गया था भारत का पहला remote health monitoring system. Important है, 2021 के करंट अफेयर्स का यह पांचों प्रश्न है। भारत का पहला स्वदेश निर्मित विमान वाहक युद्धपोत कौन सा है? तो स्वदेश निर्मित यानी कि इंडिजिनस की बात हो रही है, भारत में निर्मित युद्धपोत की बात हो रही है, तो भारत का पहला स्वदेश निर्मित विमान वाहक युद्धपोत था आईएनएस विक्रांत। इसके बारे में आपको याद रखना है, आईएनएस विक्रांत। अगला प्रश्न है, द्वितीय पंचवर्षीय योजना की रूपरेखा किसने तैयार की थी? तो पीसी महालनोबिस के द्वारा जो है भारत में द्वितीय पंचवर्षीय योजना की रूपरेखा तैयार की गई थी तथा 1956 से लेकर 1961 तक चली थी आपकी द्वितीय पंचवर्षीय योजना। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। भारत में पीसी महालनोबिस का जो बर्थडे होता है 29 जून, यह भारत में नेशनल स्टैटिस्टिक्स यानी कि राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो फैक्ट भी आपको याद रखना है, पीसी महालनोबिस का जो बर्थडे होता है 29 जून, इसको हम भारत में राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस के रूप में मनाते हैं। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। कामाख्या मंदिर किस राज्य में स्थित है? इंपॉर्टेंट है, तो असम राज्य में आपको मिलेगा कामाख्या मंदिर, इंपॉर्टेंट है। मुगल कालीन प्रसिद्ध गायक तानसेन किस भारतीय संगीत शैली से संबंधित है? तो ध्रुपद से संबंधित है आपके तानसेन, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। नीति आयोग के पहले अध्यक्ष कौन थे आपसे पूछा जा रहा है। तो जैसा कि आप सभी को पता है, भाजपा गवर्नमेंट के कार्यकाल में ही जो है नीति आयोग का गठन किया गया था 1 जनवरी 2015 को। तो नीति आयोग के जो पहले अध्यक्ष थे ये थे नरेंद्र मोदी। क्यों थे अब ये पहले अध्यक्ष? क्योंकि नीति आयोग के जो अध्यक्ष होते हैं वे भारत के प्रधानमंत्री होते हैं, यानी कि जो सिटिंग प्राइम मिनिस्टर होते हैं वे ही नीति आयोग के अध्यक्ष होते हैं। तो जिस वर्ष आपकी नीति आयोग की स्थापना की गई थी उस वर्ष हमारे city prime sitting prime minister थे नरेंद्र मोदी। इस प्रकार से नरेंद्र मोदी हमारे पहले नीति आयोग के अध्यक्ष हो, हो जाते हैं। तो इसके बारे में आपको याद रखना था। वर्तमान में भी, वर्तमान में भी यही आपके अध्यक्ष मिलेंगे नीति आयोग के। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। तथा नीति आयोग का जो पहला आपका मतलब नीति आयोग का जो गठन है किया गया था जनवरी 2015 में, तथा इसके वर्तमान में सीईओ है अमिताभ कांत, तथा इसके उपाध्यक्ष हाल ही में बदल दिए गए हैं। इसके नए उपाध्यक्ष लगभग एक हफ्ता हुआ होगा इनके उनको बदले हुए। तो सुमन बेरी जो है इसके नए उपाध्यक्ष बनाए गए हैं नीति आयोग के। इससे पहले थे आपके राजीव कुमार, और राजीव कुमार जो थे इससे पहले उपाध्यक्ष हुआ करते थे नीति आयोग के, परंतु इन्होंने हाल ही में इस्तीफा दे दिया अपने पद से, तथा इनके स्थान पर सुमन बेरी को जो है नीति आयोग का नया उपाध्यक्ष बनाया गया। तो सुपर इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में आप याद कर लीजिएगा। देवी अहिल्याबाई होलकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा आपको कहाँ पर मिलेगा? तो यह इंदौर में मिलेगा। देवी अहिल्याबाई होलकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा इंदौर, राइट आंसर आपका है।
अगला प्रश्न आपके सामने है, 1972 का जो शिमला समझौता हुआ था ये इंदिरा गांधी और किसके बीच हुआ था? तो जुल्फिकार अली भुट्टो के मध्य हुआ था यह शिमला समझौता 1972 में इंदिरा गांधी और जुल्फिकार अली भुट्टो। मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी कौन सी होती है? फीमर होती है। और सबसे छोटी हड्डी होती है आपकी स्टेपिस, जो कि कान की हड्डी होती है, यह सबसे छोटी हड्डी होती है। बिहार और नेपाल मिथिला क्षेत्र में किस भारतीय कला के रूप में प्रचलन है? तो बिहार और नेपाल मिथिला मिथिला क्षेत्र में जो है आपकी जो मधुबनी कला है इसका प्रचलन है, तो आप इसे याद कर लीजिएगा। मधुबनी कला का जो प्रचलन है यह बिहार और नेपाल का जो मिथिला क्षेत्र है वहाँ पे प्रचलित है आपकी मधुबनी कला, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। सतीश धवन अंतरिक्ष के अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा किस राज्य में स्थित है? तो इसके बारे में आप याद देखिएगा, श्रीहरिकोटा जो है आपका मिलेगा कहाँ पर? सतीश धवन जो अंतरिक्ष केंद्र यह आपको मिलेगा श्रीहरिकोटा नामक स्थान पर, और यह जो आपका श्रीहरिकोटा है आपको मिलेगा आंध्र प्रदेश में, तो इसके बारे में आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न आपके सामने है, किस नवरत्न कंपनी को समान सामान्यतः विजाग स्टील के नाम से भी जानते हैं हम? तो राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड को जो है हम विजाग स्टील के नाम से जानते हैं, और यह आपका एक, एक नवरत्न कंपनी का एग्जाम्पल है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है, राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली आपसे एग्जाम में यह पूछा जा सकता है। तो श्रीहरिकोटा मैंने आपको बताया यह आंध्र प्रदेश में मिलेगा, इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न आपके सामने है, और 1960 में सिंधु जल संधि पर जो है किस शहर में हस्ताक्षर किए गए थे? तो कराची में जो है हस्ताक्षर किए गए थे सिंधु जल संधि पर। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, सिंधु जल समझौता 1960 में हुआ था भारत और पाकिस्तान के मध्य। कौन सी जल संधि भारत और श्रीलंका को अलग करती है? इंपॉर्टेंट है। तो भारत और श्रीलंका को अलग करती है पाक स्ट्रेट। यहाँ की पाक जो जल संधि है, पाक स्ट्रेट जो है यह भारत और श्रीलंका को अलग करती है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है पाक जल संधि। आधुनिक अर्थशास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? तो एडम स्मिथ को कहा जाता है, इंपॉर्टेंट है। पेनिसिलिन की खोज किसके द्वारा की गई थी? तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के द्वारा जो है पेनिसिलिन की खोज की गई थी। किस देश में दुनिया का सबसे लंबा, मतलब किस देश का दुनिया, किस देश का संविधान जो है दुनिया का सबसे लंबा लिखित संविधान है? तो भारत का जो संविधान है ये दुनिया का सबसे लंबा लिखित संविधान है, तो भारत का, तो आप इसे याद कर लीजिएगा। इंग्लिश चैनल तैरकर पार करने वाली पहली भारतीय महिला किस देश की है? तो आरती शाह, तो इसे आप याद कर लीजिएगा। और आरती शाह ये मतलब यहाँ पे पूछा गया कि इंग्लिश चैनल को तैर कर पार करने वाली पहली भारतीय महिला कौन, पहली भारतीय महिला कौन है? तो आरती शाह, तो इसे आप याद रखिएगा, आरती शाह जो है इंग्लिश चैनल को पार करने वाली प्रथम भारतीय महिला थी, तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। और भारतीय नाभिकीय कार्यक्रम का जनक किसे माना जाता है? इंपॉर्टेंट है, तो डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा को भारतीय नाभिकीय कार्यक्रम का जनक माना जाता है, तो इसे आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, होमी जहांगीर भाभा को।
कौन सी जनजाति दीपावली दीपावली के पर्व को शोक पर्व के रूप में मनाती है? तो थारू जो जनजाति है, थारू जो ट्राइब्स है, थारू जो जनजाति है, यह दीपावली के उत्सव को शोक पर्व के रूप में मनाती है। कौन से सरकारी संगठन भारतीय प्रतिभूति बाजार के सक्रिय निवेशकों का प्रमुख नियामक है? तो SEBI, stock exchange board of India, यह जो होता है यह भारतीय प्रतिभूति बाजार में सक्रिय निवेशकों का प्रमुख नियामक है सेबी। तो इसे आप याद देखिएगा। तथा सेबी की पूर्णकालिक पहली महिला अध्यक्ष बनाई गई हैं माधवी पुरी बुक, तो इसे भी आप याद देखिएगा, इंपॉर्टेंट है। भारत में क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की स्थापना कब की गई थी? तो 2 अक्टूबर 1975 को आरआरबी रीजनल रूरल बैंकों की जो स्थापना है की गई थी 2 अक्टूबर 1975 को। तो इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न आपके सामने है, भारत के संविधान के अनुसार संघ के रक्षा बलों का प्रमुख कौन होता है? तो राष्ट्रपति होता है, यानी कि संघ की जो रक्षा बल होते हैं इन तीनों का जो प्रमुख होता है वो होता है भारत का राष्ट्रपति। और भद्रा वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? कर्नाटक में स्थित है, इंपॉर्टेंट है। और मादा एनाफिलीज मच्छर किस रोग का वाहक होता है? तो मलेरिया। इसे आप याद देखिएगा, मादा एनाफिलीज मच्छर जो होता है यह मलेरिया रोग का वाहक माना जाता है। संयुक्त राष्ट्र अमेरिका का कौन सा राज्य पहले रूस का भाग था? तो संयुक्त राज्य अमेरिका का जो राज्य था अलास्का, यह पहले रूस का पार्ट हुआ करता था, तो इसे आप याद देखिएगा अलास्का। अंग्रेजों ने किस मुगल वंश के अंतिम शासक को अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में सत्ता से बेदखल कर दिया था? तो बहादुर शाह द्वितीय, बहादुर शाह जफर द्वितीय को जो है अठारह सौ सत्तावन में सत्ता से बेदखल कर दिया गया था, क्योंकि इन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भाग लिया था, हिस्सा लिया था, जिस कारण से अंग्रेजों ने इनको सत्ता से बेदखल कर दिया था। तो नाम आप याद देखिएगा बहादुर शाह जफर द्वितीय। अगला प्रश्न आपके सामने है, इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी का सृजन किस वर्ष किया गया था? तो इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी का जो सृजन था किया गया था 29 जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन को। इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा वियना में, इंपॉर्टेंट है। किसने संथाल विद्रोह और अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान अंग्रेजों की सहायता की थी? तो महाराज मेहताब चंद जो थे ये संथाल विद्रोह और अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान इन्होंने अंग्रेजों की सहायता की थी, तो महाराज मेहताब चंद। लोकप्रिय काल्पनिक उपन्यास चंद्रकांता की रचना किसके द्वारा की गई थी? इंपॉर्टेंट है। तो देवकी नंदन खत्री के द्वारा जो है उप, जो उपन्यास था चंद्रकांता उसकी रचना की गई थी, तो देवकी नंदन खत्री। किस देश ने इको फ्रेंडली रॉकेट अंगारा विकसित किया है? तो इको फ्रेंडली जो रॉकेट अंगारा है यह विकसित, विकसित किया गया रूस के द्वारा, इंपॉर्टेंट है। नरसिम्हन समिति का संबंध किससे है? तो नरसिम्हन समिति का संबंध आपका हो जाएगा बैंकिंग सुधार से। किससे? तो बैंकिंग सुधार से संबंधित है आपकी नरसिम्हन समिति। तो इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली आपसे एग्जाम में यह प्रश्न पूछा जा सकता है।
इक्यावनवां प्रश्न आपके सामने है, आधुनिक विद्युत जनरेटर किसके सिद्धांत पर काम करता है? तो आपका जो आधुनिक विद्युत जनरेटर यह विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है, तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। गुजरात स्थित जूनागढ़ के गिरनार जो पहाड़ियां हैं यह किस प्रकार के आमों के लिए फेमस है? तो गिर केसर आम की प्रजाति के लिए फेमस है गिरनार पहाड़ियाँ, तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। प्रथम गोलमेज सम्मेलन कब शुरू हुआ था? तो प्रथम गोलमेज सम्मेलन आपका शुरू हुआ था नवंबर 1930 में तथा टोटल आपके तीन गोलमेज सम्मेलन हुए थे तथा इन तीन गोल सम्मेलनों में इन तीन गोल मेज सम्मेलन में महात्मा गांधी ने केवल एक बार हिस्सा लिया था। किस वाले में? तो सेकेंड आपका जो दूसरा वाला गोलमेज सम्मेलन था यह एक एकमात्र गोलमेज सम्मेलन था जिसमें महात्मा गांधी ने हिस्सा लिया था। तथा आपके जो तीनों गोल मेज सम्मेलन हुए थे इन तो तीनों गोल मेज सम्मेलन में पार्ट किसने लिया था? तो आपके बी आर अंबेडकर जो थे इन्होंने तीनों गोल मेज सम्मेलनों में हिस्सा लिया था। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, भूलना नहीं है। तथा महात्मा गांधी ने केवल सेकेंड वाला जो आपका गोलमेज सम्मेलन था उसमें पार्ट लिया था, भाग लिया था। भारत रत्न, प्रथम भारत रत्न जो है प्राप्त करने वाले व्यक्तियों के नाम आपको बताने हैं। तो पहला जो भारत रत्न पुरस्कार था यह तीन लोगों को दिया गया था, सी राजगोपालाचारी, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन और डॉक्टर चंद्रशेखर वेंकट रमन। इन तीनों लोगों को जो है उन्नीस सौ चौवन में पहला भारत रत्न पुरस्कार दिया गया था। तो इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में आप याद रखिएगा। बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला प्लासी की लड़ाई में किस वर्ष आ रहे थे? तो प्लासी का युद्ध आपका हुआ था तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को तथा इसी प्लासी के युद्ध में बंगाल का जो नवाब था सिराजुद्दौला वह हार गया था। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, भूलना नहीं है। अगला प्रश्न आपके सामने है, ओलंपिक इतिहास में एथलेटिक्स में भारत के लिए पहला पदक किसने जीता? तो नीरज चोपड़ा ने 2020 का जो टोक्यो ओलंपिक्स हुआ था 2021 में, यानी कि 2020 का जो टोक्यो ओलंपिक था इसका आयोजन किया गया था आपका 2021 में, तो इसी टोक्यो ओलंपिक्स में ही नीरज चोपड़ा ने गोल्ड मेडल जीता। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। तथा ये कौन सा खेल खेलते हैं? तो भाला फेंकते हैं, तो भाला फेंक में इसके बारे में आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है। तथा चलिए कमेंट बॉक्स में बताइए कि हाल ही में भारत सरकार ने किस दिन को भाला फेंक दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया, आपको इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में। परमाणु ऊर्जा संयंत्र बनाने वाला पहला खाड़ी देश कौन था, कौन सा था? तो संयुक्त राष्ट्र अमेरिका, सॉरी अमीरात, यानी कि यूएई जो था, यहाँ पे यूएई की बात हो रही है, संयुक्त अरब अमीरात की बात हो रही है। इसने जो है परमाणु ऊर्जा संयंत्र हाल ही में बनाया था तथा इसके साथ ही यह पहला खाड़ी देश बन गया था जिसके द्वारा परमाणु ऊर्जा संयंत्र बनाया गया था। किस राज्य ने बच्चों के लिए पहला समाचार पत्र the young minds को की शुरुआत की है? तो असम जो था इसने बच्चों के लिए पहले समाचार पत्र की शुरुआत की है जिसका नाम है the young minds. इसके बारे में आप याद देखिएगा, असम राज्य। विश्व का पहला विश्व कौशल केंद्र कहाँ पर खोला गया है? तो भुवनेश्वर में खोला गया है विश्व का पहला कौशल केंद्र, इंपॉर्टेंट है। 2021 के लिए 2021 के लिए शांति का नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया था? तो मारिया रेसा और दामित्री मुरातोव को। किसको? तो मारिया रेसा और दामित्री मुरातोव को 2021 का शांति का नोबेल पुरस्कार दिया गया। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, मारे दमित्री मुरातोव और मारिया रेसा इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न आपके सामने है, विश्व मरुस्थलीकरण और सूखा रोकथाम दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष 17 जून का जो दिन होता है यह विश्व मरुस्थलीकरण और सूखा रोकथाम दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो 17 जून आपका राइट आंसर हो जाएगा। एप्पल कंप्यूटर के संस्थापक कौन थे? तो स्टीव जॉब्स के द्वारा जो है एप्पल कंप्यूटर्स की स्थापना की गई थी, इसके बारे में आप याद रखिएगा। एशिया का सबसे बड़ा उद्यान इंदिरा गांधी मेमोरियल ट्यूलिप उद्यान किस शहर में है? तो आपका जो ट्यूलिप गार्डन है आपको मिलेगा श्रीनगर में, तो इसके बारे में आपको याद रखना है, ट्यूलिप गार्डन आपको मिलेगा श्रीनगर में। भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र का पूर्ण पूर्व नाम क्या था? यानी कि भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र का पहले नाम क्या था आपको आपसे पूछा जा रहा है, तो इसका पहले नाम था परमाणु ऊर्जा प्रतिष्ठान ट्राम्बे। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, परमाणु ऊर्जा प्रतिष्ठान इसका पहले नाम था तथा बाद में इसका नाम बदल कर दिया गया था भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र। कौन सा दुनिया का सबसे लंबा पेड़ है? तो दुनिया का सबसे लंबा पेड़ आपको मिलेगा रेड वुड, रेड हुड जो है यह दुनिया का सबसे लंबा पेड़ है, रेड हुड। अगला प्रश्न आपके सामने है, ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 में पुरुष एकल विजेता कौन थे? तो स्पेन के राफेल नडाल ने जो है पुरुष एकल का खिताब जीता 2022 के ऑस्ट्रेलियन ओपन में, और महिलाओं में ऑस्ट्रेलिया के जो एस्ले बार्टी थी इन्होंने महिला एकल का खिताब जीता ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 में। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। तथा यह जो ऑस्ट्रेलियन ओपन है यह पहला साल का ग्रैंड स्लैम होता है प्रतियोगिता, तथा यह ऑस्ट्रेलिया के मेलबर्न शहर में खेला गया। अगला प्रश्न आपके सामने है, राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण ने किस राज्य में भारत की पहली आपातकालीन लैंडिंग सुविधा का विकास किया है? तो भारत का पहला आपातकालीन लैंडिंग सुविधा का विकास किया गया था राजस्थान में, तो इंपॉर्टेंट है। और भारत की सबसे बड़ी ओपन एयर फर्नरी का निर्माण कहाँ पर किया गया है? तो उत्तराखंड में किया गया है। भारत की सबसे बड़ी ओपन एयर फर्नरी का निर्माण उत्तराखंड आपका राइट आंसर हो जाएगा। 2021 के लिए यूनेस्को की विश्व <clears throat> पुस्तक राजधानी किसे बनाया गया है? तो 2021 के लिए बनाया गया था विश्व पुस्तक राजधानी वर्ल्ड बुक कैपिटल बनाया गया था 2021 के लिए। और जॉर्जिया का एक शहर है तबलीसी उसको, और 2022 के लिए बनाया गया है मेक्सिको के शहर ग्वाडलजारा को। तो दोनों आपको याद रखना है कि 2022 के लिए किसको वर्ल्ड बुक कैपिटल बनाया गया है और 2021 के लिए किसको बनाया गया था विश्व पुस्तक राजधानी। दोनों में से कोई एक आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। कार्बन वॉच ऐप को लॉन्च करने वाला भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा था? तो चंडीगढ़ था। और carbon app carbon watch app को लॉन्च करने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश, तो चंडीगढ़ आपका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न आपके सामने है, कौन सा विटामिन रक्त का थक्का जमने के लिए आवश्यक प्रोटीन और कैल्शियम को सक्रिय करता है? तो विटामिन के जो है यह रक्त का थक्का बनने में मदद करता है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है विटामिन के। अधिक ऊंचाई वाले क्षेत्रों में बर्फ की सफाई किस विभाग के द्वारा की जाती है? तो B R O, border road organisation के द्वारा जो है <clears throat> जितने भी दुर्गम एरियाज होते हैं, जितने भी पहाड़ी क्षेत्र होते हैं, वहाँ पे सड़कों का निर्माण करवाया जाता है। इसके अलावा जितने भी बर्फबारी होती है उस बर्फबारी की जो सफाई का कार्य है वह बी आर ओ ही यानी कि सीमा सड़क संगठन के द्वारा ही किया जाता है। तथा इसकी जो स्थापना है यह 7 मई 1960 को की गई थी, बी आर ओ की स्थापना, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना। आपका विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे आपका प्रत्येक वर्ष 5 जून को मनाया जाता है, इंपॉर्टेंट है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा विमुद्रीकरण की घोषणा कब की गई थी? तो 8 नवंबर 2016 को विमुद्रीकरण की घोषणा की गई थी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। तो इसके बारे में आपको याद रखना है 8 नवंबर 2016 को। भारत में चाय और कॉफ़ी की फसल, फसलों को किस श्रेणी में रखा जाता है? तो आपकी जो चाय और कॉफ़ी की जो फसलें होती हैं इनको हम वृक्षारोपण फसलों में रखते हैं, इसे आप याद रखिएगा, वृक्षारोपण फसलों की श्रेणी में रखा जाता है चाय और कॉफ़ी की फसलों को। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न आपके सामने, विटीकल्चर का संबंध किससे है? तो अंगूर की खेती से संबंधित होता है आपका विटीकल्चर। एडीज मच्छर किसके वाहक होते हैं? तो डेंगू के वाहक होते हैं आपके एडी, एडीज मच्छर, यानी कि एडीज मच्छर के से ही आपका डेंगू होता है। आपको बताना है कि भारतीय संविधान के अनुसार पंचायत सदस्य होने के लिए आवश्यक न्यूनतम आयु सीमा क्या रखी गई? तो 21 वर्ष है, इसे आप याद रखिएगा। पंचायत का सदस्य होने के लिए कम से कम आपकी जो आयु है वह 21 वर्ष की होनी चाहिए। हम्पी स्मारक समूह को किसके द्वारा विश्व विरासत स्थल घोषित किया गया था? तो यूनेस्को के द्वारा जो है हम्पी हम्पी स्मारक समूह को विश्व विरासत स्थल घोषित किया गया था 1986 में। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। विश्व व्यापार संगठन की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को आपका वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन बना था तथा इसकी हाल ही में महानिदेशिका बनाई गई है, प्रमुख बनाई गई है नाइजीरिया की आपकी नगोजी ओकोंजो इवेइला। ये नाइजीरिया के रहने वाला रहने वाली हैं तथा ये आपकी डायरेक्टर जनरल बनाई गई थी किसकी? तो विश्व व्यापार संगठन की। तो इसके बारे में आपको याद रखना है तथा विश्व व्यापार संगठन का हेडक्वार्टर आपको मिलेगा जिनेवा शहर में। अगला प्रश्न आपके सामने है, और किस राज्य में प्रसिद्ध सूर्य मंदिर स्थित है? तो कोणार्क का जो सूर्य मंदिर है, जिसको हम कोणार्क सूर्य मंदिर के नाम से भी जानते हैं, ये आपको मिलेगा उड़ीसा में। राइट आंसर आपका हो जाएगा उड़ीसा। सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान आपको कहाँ पर मिलेगा? तो सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान आपको मिलेगा राजस्थान में, इंपॉर्टेंट है। और प्रसिद्ध लोकगीत आपका कजरी है जो है कहाँ पर फेमस है? तो उत्तर प्रदेश में आपका फेमस है प्रसिद्ध लोकगीत कजरी। किसी माध्यम किसी माध्यम के प्रकाश को अपवर्तित करने की क्षमता को उसके किस रूप में व्यक्त किया जाता है? तो उसको हम कहते हैं ऑप्टिकल घनत्व। तो आप इसे याद कर लीजिएगा, किसी माध्यम के प्रकाश को अपवर्तित करने की जो क्षमता होती है उसको हम ऑप्टिकल घनत्व के नाम से जानते हैं।
आपको बताना है कि लीग ऑफ नेशंस की स्थापना किसके स्थान पर की, मतलब किसकी जो स्थापना है लीग ऑफ नेशंस के स्थान पर की गई थी? तो आपको पता होगा प्रथम विश्व युद्ध जब आपका <clears throat> खत्म हुआ था तो उसके बाद जो है विश्व में शांति की स्थापना करने के लिए, विश्व में शांति बहाल करने के लिए जो है लीग ऑफ नेशंस की स्थापना की गई थी। लेकिन आगे चलकर यह लीग ऑफ नेशंस उतना कारगारी रहा नहीं, तो अब आगे आगे चलकर जब वर्ल्ड वॉर आपका सेकेंड खत्म होता है तो वर्ल्ड वॉर सेकेंड के बाद जो है लीग ऑफ नेशंस के स्थान पर आपका संयुक्त राष्ट्र संघ जो है वह बनाता है। तो इसे आप याद रखिएगा, यानी कि लीग ऑफ नेशंस के स्थान पर 1945 में संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना की जाती है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है 24 अक्टूबर 1945। संयुक्त राष्ट्र संघ की का जो मुख्यालय आपको मिलेगा न्यूयॉर्क में, इसके बारे में भी आप याद रखिएगा, न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय है। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। अगला प्रश्न आपके सामने है, पौधों की वृद्धि मापने का उपकरण कौन सा है? तो क्रेक्सोग्राफ। आप, या, आप याद रखिए क्रेक्सोग्राफ की मदद से हम पौधों की वृद्धि को माप सकते हैं। लैक्टिक एसिड क्या होता है? तो तीन कार्बन वाला अणु होता है आपका लैक्टिक एसिड, इंपॉर्टेंट है। किसे मिल्क मैन ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है? तो मिल्क मैन ऑफ इंडिया हम कहते हैं डॉक्टर वर्गीस कुरियन को, जिसे आप याद रखिएगा डॉक्टर वर्गीस कुरियन को मिल्क मैन ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है। मनोरा का किला कहाँ पर स्थित है? इंपॉर्टेंट है। तो मनोरा का किला आपको मिलेगा तमिलनाडु में, इसे आप ध्यान से याद कर लीजिएगा, तमिलनाडु में आपको मिलेगा मनोरा का किला। किस पीढ़ी के कंप्यूटर भारी वैक्यूम ट्यूब आधारित और महंगे थे? तो आप याद कर लीजिएगा आपके जो पहली पीढ़ी के कंप्यूटर थे ये काफ़ी भारी थे, वैक्यूम ट्यूब आधारित और काफ़ी महंगे थे आपके पहली पीढ़ी के कंप्यूटर। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। भारत में किस पहाड़ी को ब्लू माउंटेन्स के रूप में जाना जाता है? तो आप याद कर लीजिएगा आपकी जो नीलगिरी नीलगिरी की पहाड़ियाँ होती हैं उनको हम ब्लू माउंटेन्स के नाम से भी जानते हैं। तो नीलगिरी की पहाड़ियाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया का नाम बदलकर क्या रख दिया गया था? तो आप याद कर लीजिएगा इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया का जो नाम था बदलकर कर दिया गया था स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। तथा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना हुई थी एक जुलाई 1955 को। मिट्टी का तेल जो है और लालटेन की बत्ती में किस गुण के कारण ऊपर चढ़ता है? तो केशिकत्व के कारण, आप याद रखिएगा केशिकत्व के कारण जो है इसकी केशिकत्व की विशेषता से ही आपका जो मिट्टी का तेल होता है वो लालटेन की बत्ती में ऊपर चढ़ता है। तो इसके बारे में आपको याद रखना केशिकत्व के कारण। और रक्त किस ऊतक का एक प्रकार है? तो आप ध्यान से याद कर लीजिएगा रक्त जो होता है यह संयोजी ऊतक का एक प्रकार होता है। मैग्नीशियम के लिए प्रयुक्त प्रतीक कौन सा है? तो मैग्नीशियम का जो चिन्ह होता है, प्रतीक होता है, वो होता है Mg होता है। आप याद कर लीजिएगा मैग्नीशियम का प्रतीक आपका Mg होता है। लास्ट के पांच प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। दादा साहेब फाल्के पुरस्कार प्रथम बार किसको मिला था? तो देविका रानी को मिला था उन्नीस सौ उनहत्तर में पहला दादा साहेब फाल्के पुरस्कार।
संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में कितने अस्थायी और कितने अस्थायी सदस्य होते हैं? तो पाँच अस्थायी और दस अस्थायी सदस्य होते हैं आपके यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की यहाँ पे बात हो रही है। विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है? तो जिनेवा में आपको मिलेगा वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का मुख्यालय। इसकी स्थापना की गई थी सात अप्रैल 1948 को और इसके वर्तमान में प्रमुख है टेड्रोस अधानोम। यहाँ पे विश्व स्वास्थ्य संगठन की बात हो रही है। भारतीय राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में पहली बार राष्ट्रगान गाया गया था, आपसे पूछा जा रहा है। तो 1911 का जो कलकत्ता सेशन हुआ था, जिसकी अध्यक्षता की गई थी बिशन नारायण धर के द्वारा, इसी कांग्रेस के सेशन में ही आपका पहली बार राष्ट्रगान गाया गया था। तो इंपॉर्टेंट है, आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। इसके बाद अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न जो कि लास्ट प्रश्न आपका है, लखनऊ कढ़ाई की किस पारंपरिक कला के लिए प्रसिद्ध है? तो कढ़ाई की जो कला है चिकनकारी, इसी के लिए लखनऊ जो है आपका फेमस है। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। तो दोस्तों आपका जो चौथे नंबर का सेट था most expected world liners question की जो सीरीज हमने चला चलाई थी gk/gs और करंट अफेयर्स की, उसका उसको हमने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया है। I hope यह सीरीज आपको पसंद आ रही होगी। तो आज के लिए बस इतना ही, इसका पांचवा भाग हम जल्दी अपलोड करेंगे। तब तक के लिए thank you, thanks for watching, thank you.